ये थंबनेल देखकर आप चौंकिए मत, मोदी के मंत्री गिरोह बनाकर वसूली करते हैं। वसूली का गिरोह है, मैं गिरोह कह रहा हूं, गिरोह। कोर्ट ने बाकायदा कहा है कि इन पर एफआईआर दर्ज करो। और एक बिजनेसमैन, सिर्फ एक बिजनेसमैन का आरोप है कि इन्होंने 8000 करोड़ का हमसे वसूली की है। और कोर्ट ने बाकायदा पुलिस को 120 में मुकदमा दर्ज करने के लिए कहा है। इतना ही नहीं, आपको ये भी बताऊंगा कि इस वसूली गैंग में कौन-कौन है। अभी तो सिर्फ 4 नाम आए हैं। देश की फाइनेंस मिनिस्टर, BJP के बड़े नेता और ईडी। इन 4 लोगों के ऊपर आरोप लगा था, जिसके बाद ऐसे तो पुलिस की हिम्मत नहीं केस दर्ज कर ले। आरोपी जो है उसके खिलाफ कितना बड़ा ताकतवर लोग आरोपी हैं। पीड़ित कोर्ट गया, कोर्ट ने कहा कि इन पर एफआईआर दर्ज करो और उसके बाद एक मुख्यमंत्री ने कहा है कि अब इनका इस्तीफा होना चाहिए। नमस्कार, मैं shambhu KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं national dastak. मुझे नहीं पता इस देश के विपक्षी दलों को ये खबर पता है कि नहीं। मुझे ये पता है कि ये खबर टीवी और अखबार नहीं चलाएगा, लेकिन ये सच है कि BJP के मंत्री, NARENDRA MODI के मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर NIRMLASITHARAMAN पर गिरोह बनाकर, गिरोह बनाकर वसूली करने का 1-2 करोड़ नहीं, 100-200 करोड़ नहीं, 1000-2000 करोड़ नहीं, 8000 करोड़ रुपए के वसूली का आरोप लगाया सिर्फ एक बिजनेसमैन ने। और इसके बाद कोर्ट ने कहा है कि इन पर एफआईआर दर्ज कीजिए। और उस वसूली गैंग के नेताओं का नाम सुनेंगे और जांच एजेंसियों का नाम सुनेंगे तो आपके पैर तले जमीन खिसक जाएगी। मुझे नहीं पता इस खबर के दिखाने के बाद सरकार मेरे साथ क्या करेगी, इस चैनल के साथ क्या करेगी, क्योंकि आपको पता है टीवी अखबार सब जगह चुप्पी है, लेकिन आप सोशल मीडिया को कैसे रोक सकते हो। ये खबर है, 16 आने सच है। मैं कभी भी कोई थंबनेल ऐसा नहीं लगाता हूं जिसमें कोई मिलावट हो। सोचिए, ELECTROL BOND जिसको सुप्रीम कोर्ट ने गैर संवैधानिक अवैध घोषित किया है, उसी के जरिए कैसे कैसे ये लूट होती थी, ये गिरोह कैसे वसूली करता था, वो सुनिए। पहला आरोपी, तस्वीर देखिए, देश की वित्त मंत्री NIRMLASITHARAMAN। जी हां, वही वित्त मंत्री NIRMLASITHARAMAN जो कहती थी कि मुझे प्याज लहसुन का रे-, प्राइस नहीं पता है। ये वही NIRMLASITHARAMAN है जिनके पति ने कई बार गंभीर आरोप लगाए हैं। तो NIRMLASITHARAMAN जो है ये पहली आरोपी है जिनके खिलाफ एफआईआर दर्ज होने की बात कही है कोर्ट ने, करने का आदेश दिया है। और कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने कहा है कि इनका इस्तीफा मांगा जाए। लेकिन ये एक ही नहीं है, एक और है। इस शख्स का नाम है येदियुरप्पा, जो बी एस येदियुरप्पा, जो कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, BJP के नेता हैं, उनके बेटे बी वाई विजयेंद्र और एक पार्टी का और एक नेता नलिन कुमार कटील, ये तीन लोगों को गिरोह बनाकर 8000 करोड़ रुपए लूटने का आरोप लगा है। आप चौंक जाएंगे, दहल जाएंगे, लेकिन इस देश के टीवी अखबार की हैसियत नहीं है कि इस पर कोई खबर चलाए। कोर्ट ने कहा है, जो कोर्ट ने कहा है, स्पेशल कोर्ट ने आदेश दिया है कि तीन सौ चौरासी, धारा 384 और धारा 120 बी के तहत एफआईआर दर्ज किया जाए। ये पूरी खबर बताऊंगा तो आप दहल जाएंगे। बेंगलुरु के स्पेशल कोर्ट ने 27 सितंबर को केंद्रीय वित्त मंत्री NIRMLASITHARAMAN के खिलाफ एफआईआर का दर्ज करने का आदेश दिया है। वित्त मंत्री पर जबरन वसूली का आरोप लगाया गया है। स्पेशल कोर्ट के आदेश के बाद बेंगलुरु पुलिस ने धारा तीन सौ चौरासी और 120 बी के तहत एफआईआर दर्ज कर ली है। जनाधिकार संघर्ष परिषद के आदर्श आर अय्यर की शिकायत कर्नाटक BJP प्रमुख और बी एस येदियुरप्पा के बेटे बी वाई विजयेंद्र और पार्टी के नेता नलिन कुमार कटील का भी नाम इस एफआईआर में शामिल है। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया है कि आरोपियों ने चुनावी बॉन्ड की आड़ में जबरन वसूली की और 8000 करोड़ रुपए से ज्यादा का फायदा उठाया। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि सीतारमण ने ईडी के अधिकारियों को, ध्यान दीजिएगा आजकल ईडी की बड़ी चर्चा है, ईडी के अधिकारियों के जरिए राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर दूसरों को फायदे के लिए हजारों करोड़ रुपए की जबरन वसूली की। अब आपको बताता हूं शिकायत में क्या कहा गया है। इस शिकायत में कहा गया है कि चुनावी बॉन्ड की आड़ में पूरा जबरन वसूली का रैकेट अलग-अलग लेवल पर BJP के पदाधिकारियों की मिलीभगत से चलाया जा रहा है। लोकसभा इलेक्शन से कुछ टाइम पहले ही फरवरी के महीने में सुप्रीम कोर्ट ने NARENDRA MODI सरकार की 2018 ELECTROL BOND स्कीम को रद्द कर दिया था। इतना ही नहीं, कोर्ट इसको असंवैधानिक मानमाना और अनुच्छेद 14 का उल्लंघन बताया था। बता दें कि केंद्र की NARENDRA MODI सरकार ने 2018 में ELECTROL BOND लाया था और कहा था कि इससे ट्रांसपेरेंसी आएगी, नगद के बदले हम बॉन्ड के जरिए पैसा लेंगे। अब इस मामले में कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने कहा है कि अब इनको इस्तीफा देना चाहिए। तो सोचिए ये खबर क्यों गंभीर है।
एक तो विपक्षी दल के नेताओं को पता है या नहीं है, दूसरा टीवी अखबार ये खबर चलाता नहीं, लेकिन आप कल्पना कीजिए किसी और दल के नेता पर यह आरोप लगता तो क्या हालत होती, और खासकर किसी दलित, पिछड़े, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यकों पर आरोप लगता तो क्या होती। इसका मतलब साफ है कि अब तक कांग्रेस ने 60 साल इनकम टैक्स और ईडी का इसी तरह से सरेआम धड़ल्ले से दुरुपयोग किया था और अब BJP सरेआम धड़ल्ले से दुरुपयोग कर रही है। लेकिन 60 साल तक इनकम टैक्स ईडी पर सवाल नहीं उठे, सरकार के इन एजेंसियों की कार्रवाई पर सवाल नहीं उठे, क्योंकि पीड़ित लोग जो होते थे वो दलित, पिछड़ा, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यक होते थे। शिबू सोरेन को जेल में डाला गया, मायावती जी के खिलाफ जांच चली, मुलायम सिंह यादव के खिलाफ जांच चली, लालू यादव को तो सजा तक सुना दिया गया। इस देश में एक एक चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस के पद तक अगर कोई S C S T O B C पहुंच जाता है तो उसके खिलाफ इनकम टैक्स छोड़ दिया जाता है। अधिकारी हैं, कर्मचारी है तो आपका सीआर खराब कर दिया जाता है। लेकिन सोचिए, जब से NARENDRA MODI की सरकार आई है और जब से कुछ सवर्ण समाज पर हाथ डाला गया और जब ELECTROL BOND के लिए तमाम लोगों को लपेटा गया, सोचिए अभी जो नकली दवाई मिली है उसमें भी जो साहब है उन्होंने भी 200 करोड़ का ELECTROL BOND खरीदा था। जानकार तो ये भी बताते हैं कि कोई ऐसी कंपनी नहीं है जिसको ELECTROL BOND नहीं खरीदना पड़ा और BJP को चंदा नहीं देना पड़ा। 7 लाख करोड़ का चंदा जो है BJP को लगभग मिला था। तो ये खबर जो है वो दहलाने वाली है, हैरान करने वाली है कि किस तरह से तमाम एजेंसियों के दम पर NIRMLASITHARAMAN वित्त मंत्री हैं, ईडी इनकम टैक्स उनके मंत्रालय के मताहत काम करता है और जानबूझकर कहा जा रहा है कि उन्होंने कॉन्स्पिरेसी रची। तमाम लोग जानते हैं कि जिन लोगों ने आनाकानी की, सरकार से सवाल पूछे, उन पर किस तरह से ईडी और इनकम टैक्स की कार्रवाई की गई, चाहे वो विपक्षी दल हो, चाहे पत्रकार हो। बीबीसी पर रेड हुआ, कहा गया सर्वे हो रहा है, हम जैसे लोगों की जांच हो रही है। अभी हाल ही में कोयम्बटूर में एक बिजनेसमैन ने कहा कि मेरे दुकान में बटर पर जो है वो 3% वैट है या 4%, ब्रेड पर भी 3 से 4% है, और जब यही ब्रेड और बटर, ब्रेड मक्खन लगा देते हैं तो 18% जीएसटी हो जाता है। अब कंज्यूमर आते हैं, ब्रेड खरीदते हैं, फिर मक्खन खरीदते हैं और अपने लगा के खाते हैं। इतना कहने भर से उस बिजनेसमैन को शरेआम बेइज्जत किया गया था और माफ़ी मंगवाई गई थी, और कोई नहीं, यही NIRMLASITHARAMAN थी। NIRMLASITHARAMAN के बारे में बता दूं, ये ब्राह्मण समाज से हैं, जेएनयू से पढ़ी लिखी हैं और इनके पति ने कई बार इन पर इतने गंभीर आरोप लगाए हैं कि आप कल्पना ही नहीं कर सकते हैं।
मैडम का कई बार संसद का बयान भी काफ़ी विवादित रहा है। जब महंगाई पर, लहसुन प्याज की महंगाई पर बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि मैं तो खाता ही नहीं हूँ। अब मैडम पर एफआईआर दर्ज हुआ है, कर्नाटक पुलिस ने बाकायदा एफआईआर दर्ज की है और वो भी कोर्ट के आदेश के बाद एफआईआर दर्ज किया गया है और कहा गया है कि इन पर एफआईआर दर्ज करो। और एक बिजनेसमैन ने एक एनजीओ के थ्रू एक कोर्ट में मामला लेगा और 8000 करोड़। आप कल्पना कीजिए कि जब एक शख्स 8000 करोड़ का आरोप लगा रहा है तो और क्या हो सकता है। ये इस समय की सबसे बड़ी खबर है, लेकिन टीवी अखबार इस खबर को छुपा रहा है, छोटे-छोटे क्लिप बनाकर इस खबर को चलाया जा रहा है, लेकिन वो तो सोशल मीडिया है जिस पर एक खबर वायरल हो रही है। तो बड़ा गंभीर आरोप लगा है। कर्नाटक BJP के प्रमुख बी एस येदियुरप्पा के बेटे, एक और कर्नाटक के नेता हैं BJP के, और वित्त मंत्री पर आरोप है कि वो गिरोह चला रहे थे। तमाम लोगों ने शुरू से सवाल उठाया है कि पीएम केयर्स फंड हो या फिर ELECTROL BOND का मामला हो, इसकी बाकायदा जांच होनी चाहिए। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। क्या इस देश का जो विपक्ष है वो डरा हुआ है और टीवी अखबार बिका हुआ है या डरा हुआ है? मैं कह रहा हूं न बिका हुआ है न डरा हुआ है। ये टीवी अखबार भी जातिवादियों का गिरोह है जिसको RSS और BJP की सरकार सूट करती है। अगर ये कोई दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यक सीएम पीएम होता तो ये खबरें जरूर चलाई जाती। और अगर कोई दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यक BJP का ही फाइनेंस मिनिस्टर होता तो भी उसको इस्तीफा देना पड़ता। इस देश में अगर ईमानदार होना है किसी को तो वो सिर्फ दलित, पिछड़ा, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यकों को है, बाकी तो लूट के देश चला जाए, कोई नहीं पूछने वाला है। और अगर आप दलित, पिछड़ा, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यक हैं तो खीरा चोरी के झूठे आरोप में भी आपको जेल में सड़ना पड़ेगा। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।